एक शक्तिशाली जीवन कैसा जीना और उसके लिए क्या करें उसके बारे में और एक उसका आस्पेक्ट में आज बताने वाला हूं जिससे आप यह अमल में लाते हैं तो डिफिनेटली एक सक्सेस्फुल जीवन आप जी सकते हैं तो आईए आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपर केड़कर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग संभून तदा व्यसन मुक्ति तग्यों महराष्ट में अकुला नागपूर ठाने मुंबई यह हमारे हॉस्पिटल से मनोरो में तदा व्यसनी लोगों को हम इस्थारों के साथ में भरती करते हैं इस्थारों के अलावा भरती करते हैं आज बताने वाला हूँ शक्तिशाली जीवन कैसे जिना है लोग असफर होते रहते हैं उससे डिप्रेस होते हैं और फिर समझता ने उनको कि ऐसा मेरे लाइफ में क्यों हुआ लोग फिर अपने नसिब को दूस देते हैं मैं लोगों को ये बोलता हूँ कि देखो आप जो आज बने हैं वो आपने अतीत में जो भी कुछ किया है उसके वज़े से आप आज वरतमान में हो जैसे आपने कुछ मैगेजिन पढ़े होंगे कुछ किताबे पढ़ी होंगी आपके उपर माबापने कुछ संसकार किये हों है कि आप जो भी माइंड में डाल रहे हैं अंदर सबकॉंश में जो भी आप डाल रहे हैं वो आपके विश् ihm और वहां से आपकी जिन्दगी जीरें हैं मगर समझोह जो भी कुछ में जो यह आपके पास में आपकी क्रिया हैं इस व uz Sw आपके में वो तो आप कर सकते हो तो हर बार आपको पूछना पड़ेगा कि मैं क्या कर रहा हूं कुंसी कृति कर रहा हूं अपने आपको पूछना पड़ेगा कि मैं क्या है जो कृति कर रहा हूं बराबर है जो भी मैं क्रिया कर रहा हूं, वो बराबर है, खुद को पूछना पड़ेगा, या फिर आजु बाजु के लोगों को पूछना पड़ेगा, आपके माँ, पिताजी है, आपके गुरु है, आपके कोच है, आपके मैनेजर है, आपके दोस्त है, उनको सब को पूछना पड़े को क्रिटिसाइस करेंगे फिर हमको बुरा लगेंगा और वो मैं फेस करने को तयार में रहता है वैसे जिन्दगी तो आपको हर समय फिडबैक देते रहती है मंगर हम उसके उपर ध्यान देते नहीं हूँ मेरी गाड़ी थोड़ी सी आवाज कर रही है तो मैं उसके उपर ध्यान देता नहीं हूँ देखें के बाद मैं ऐसा सोचते है थोड़ा सा दाप में दर्द हो रहा है तो उसके उपर मैं ध्यान देता नहीं हूँ बहुत ज़्यादा जब दर्द होगा ना तो मैं डॉक्टर के जो भी अंदर गयाय है वो जान दो, डालना नहीं डालना, और कोसा अंदर डालना यह आपके हाथ में आज वरतमाद में, और śmegles उसे आपको एफेक्ट मिल रहा है, उसके वजह से आपको इह अउटकमस मिल रहे एं। तो है करो और जो भी आपको नहीं रिजर्ट्स मिल रहे हैं जहां भी आपको रिजर्ट्स नहीं मिल रहे हैं उसको बंद करो जो भी चल रहा है हो चलने दो जिससे फायदा मिल रहा हो करो जिससे नुकसान हो रहा हो बंद करो जिन्देगी में कुछ सी कृती करना वा आपके हाथ में है जैसा आप टीवी देखने में समय कमा रहे हो बहुत जाला खर्चा कर रहे हो आप बहुत जाला खाना पिना इसमें मश्गूल है और वहां वो करते रहते है आप कम सोते है जरुत में उतना जाला खाना खाएंगे समय पेने जाएंगे लोगों का अपमान करेंगे अफ़ाय फैलाएंगे आप जो भी चल रहा है उसमें आप देखो कि आप क्या ऐसा कर रहे कि आपकी जिन्दगे ऐसी हो रही है जो भी आपकी जिन्दगे आज वर्तमान में है आपने कौन सी कृति किया क्या ऐसा किया क्या लोगों से मैंने फिड़ बैक लिए मैंने ऐसा क्या सोचा तो ऐसा सब पुरा विचार हम कर दे तो डिफिनिटली हमको रिजर्स मिलेंगे तो आज का विशे यही है कि आपने यह देखना है कि मैं अंदर क्या डाल रहा हूँ जो अंदर गया है उसको मैं कैसा ट्रांस्वर्म कर सकता हूँ उसको कैसा बदल सकता हूँ मुझे कौन सी कृति करनी है कौन सी क्रिया करना है कि जिसके वज़े से मैं मेरा लाइब बदल सकता हूँ नमबर तीन लोगों का फिड़िबैक लेना जो भी मैं कृति कर रहा हूँ उसके उपर लोगों का फिड़िबैक लेना लाइफ जो है वो जिंदगी में कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ हमको feedback मिलते रहे हैं, feedback लेना, alerts मिलते हैं, alerts लेना, सूचना ये मिलते हैं, वो सूचना ये लेना, और सूचना जैसे मिलती है थोड़ा आलट मिलता है तो उसके उपर खृति करना ताकि आगे चलने वाला जो खराब है जो breakdown हो सकता है वो होंगा नहीं करते हैं तो पूरी जिन्दगी मैं जैसा मैं जैसी चाहूंगा वैसे होंगो जिन्दगी के ड्राइविंग सीट में मैं बैठा रहूंगा steering wheel मेरे हाथ में रहेगा और जिन्दगी powerful जीएगए सबी लोग powerful जिन्दगी जिना चाहते है सबी लोगों को एक वीडियो फैला बताओ कि देखो जिन्दगी powerful कैसी जिना है तो आपके संपर्ग में जित्ते भी लोग है WhatsApp के ओपर जित्ते लोग है सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो आप लाइक करते हैं हमारा उत्सा बढ़ता है आप बेल आइकोन को हीट करो ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहली बार उसका इंटिमेशन आजाएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू बेरी मुच्छ